तो hi everyone, good evening, कैसे हो आप सभी लोग। Welcome to GATE Adda247, this is Rehan Ahmed. चलिए आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले क्या, हम मैंने आप लोगों को बताया था कि हमने फिलेट वेल्ड जैसे कि हमने पढ़ा था, हम उसके आगे क्या करेंगे, यहाँ पर हम आज के सेशन में क्वेश्चंस हम यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम मैं यहाँ पर आप लोग का इन्वेस्ट नहीं करवाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि आज का जो सेशन रहेगा हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले क्या है, that is best questions on fillet welded connections के बारे में बात करेंगे। एकदम यहाँ पर मैं उसी क्वेश्चन को मैं यहाँ पर लेके आऊँगा जो आपके पास गेट में पूछे गए, ठीक है। और वैसे ही क्वेश्चन आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर गेट में फ्यूचर में भी क्या कर सकते हैं आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। सबसे पहला क्वेश्चन अगर आप यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहला क्वेश्चन अगर आप यहाँ पर देखेंगे, आई होप सभी लोग को यहाँ पर विजिबिलिटी वगैरह एकदम बढ़िया लेवल पे क्लियर होगी। ये वाला जो क्वेश्चन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये वाला क्वेश्चन हमारे पास आया हुआ है कब, that is GATE gate 2020 में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। gate 2020 में ये वाला क्वेश्चन आपके पास पूछा गया था, ठीक है। 2020 में अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर आया गया था। इसमें बोला गया हमारे पास two steel plates are lap jointed, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन के बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ पर बोला गया हमारे पास that is two steel plates are lap jointed in a workshop using six mm thick using six mm thick fillet weld as shown in the figure, ठीक है, not drawn to the scale, ठीक है। चलो कोई दिक्कत नहीं है। बोला the ultimate strength of the weld हमारे पास गिवन है कितना, दैट इज 410 मेगापास्कल। बोला हमारे पास ultimate strength of the weld कितना गिवन है हमारे पास, दैट इज 410 मेगापास्कल यहाँ पर गिवन है, ठीक है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, यहाँ पर बोला गया हमारे पास as per limit state design, यहाँ पर बोला हमारे पास the design capacity of the welded connection यहाँ पर पूछा गया आपसे, ठीक है। The design capacity of the welded connection यहाँ पर पूछा गया। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, कोई यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पर तीन पाँच नहीं किया गया, बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपके पास कंफ्यूजन यहाँ पर क्रिएट नहीं किया गया। सिंपल से हमारे पास क्वेश्चन है। बोला कि हमारे पास आपको निकालना है क्या है, यहाँ पर आपको निकालना है that is the design capacity of the fillet weld आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है, ठीक है। ऑफ द फिलेट वेल्ड आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। हमने लास्ट क्लास में देखा था, मैंने आप लोगों को बताया था कि हम यहाँ पर किस वजह से डिजाइन कैपेसिटी हम यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं हमारे पास, that is for fillet weld. तो लास्ट क्लास में हमने जो कंसेप्ट हमने पढ़ा था सेम वही कंसेप्ट हमें यहाँ पर यूज़ करना है और हमें बताना है कि विच मतलब यहाँ पर हमारे पास जो आंसर आएगा वो आंसर के हमारे पास करेक्ट वैल्यू कितनी आएगी वो आपको यहाँ पर टाइप करके बताना पड़ेगा, कमेंट करके आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा, ठीक है। सभी लोग यहाँ पर क्वेश्चन देख लीजिए अच्छे से, सभी लोग यहाँ पर क्वेश्चन बहुत अच्छे से देख लीजिए।
देखिए यहाँ पर दो मेंबर को क्या किया है हमने यहाँ पर ज्वाइन किया, ठीक है, दो मेंबर को हमने यहाँ पर ज्वाइन किया है। ये हमारे पास क्या है, this is the first member और ये क्या हमारे पास, this is the second member. और आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो हमारे पास यहाँ पर क्या है, हमने यहाँ पर वेल्डिंग हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है, ठीक है। यहाँ पर हमने वेल्डिंग क्या की है, हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। इसी का अगर मैं <coughs> फ्रंट व्यू अगर मैं बना के दिखाऊंगा तो इसका फ्रंट व्यू कैसे दिखेगा आपको, अगर मैं इसका फ्रंट व्यू अगर मैं बनाऊंगा तो यहाँ पर इसका फ्रंट व्यू हमें दिखेगा कुछ इस वे से। इसका हमारे पास जो फ्रंट व्यू जो देखने को मिलेगा हमें यहाँ पर, वो हमें यहाँ पर कुछ इस वे से देखने को मिलेगा। लैप जॉइंट है हमारे पास और यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैंने वेल्डिंग प्रोवाइड की है। यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैंने वेल्डिंग क्या किया है, मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पर बताएंगे कि जो हमारे पास ये जो हमने वेल्ड किया है इसकी हमारे पास डिज़ाइन कैपेसिटी कितनी होगी, है ना। इसके हमारे पास जो डिज़ाइन स्ट्रेंथ होगा, हमारे पास जो डिज़ाइन स्ट्रेंथ होगा वो यहाँ पर कितना होगा, वो यहाँ पर हमारे पास क्या है पूछा गया, ठीक है, वो हमारे पास पूछा गया। वेरी गुड इवनिंग, प्लीज़ सभी लोग यहाँ पर सेशन को शेयर कर दो बहुत बढ़िया लेवल पे। सभी लोग यहाँ पे सेशन को बहुत बढ़िया लेवल पे शेयर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो अगर मैं डिज़ाइन कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैंने आप लोगों को पूछा बताया कि हमारे पास स्ट्रेंथ या फिर कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ, तो ये कितना होगा हमारे पास, दैट इज स्ट्रेस इनटू ये हो जाएगा हमारे पास दैट इज एरिया, ठीक है। स्ट्रेस कितना होता है हमारे पास, that is F U upon root three into gamma M W, और एरिया कितना था हमारे पास, that is throat thickness into length of the weld. ये हमारे पास क्या है, दिस इज द फॉर्मूला मैंने आप लोग को यहाँ पर समझाया था। ये हमारे पास कौन सा है, दैट इज शियर को मैंने यहाँ पर बताया था। शियर कैपेसिटी हम हमेशा क्या करते हैं यहाँ पर हम फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। जब भी Fillet वेल्ड रहेगा तो हम हमेशा उसकी शियर स्ट्रेंथ क्या करेंगे, हम यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे। और स्ट्रेंथ क्या है हमारे पास, that is permissible stress into area आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। <coughs> परमिसिबल स्ट्रेस इनटू एरिया आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब आप यहाँ पर देखेगा कि हमारे पास ये जो वैल्यू आ रही है एफ यू की, एफ यू की वैल्यू कितनी हमारे पास गिवन है, एफ यू की वैल्यू गिवन है हमारे पास दैट इज चार सौ दस। एफ यू की वैल्यू हमारे पास गिवन है कितनी, ये हमारे पास गिवन है दैट इज चार सौ दस divided by root three. Gamma M W की वैल्यू कितनी हो जाएगी one point two five. Gamma M W की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी हमारे पास दैट इज one point two five. इसकी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास that is one point two five. Throat thickness की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी हमारे पास that is point seven into size of the fillet weld हमारे पास गिवन है कितना सिक्स, और लेंथ ऑफ द वेल्ड मुझे यहाँ पर बता दीजिए एल डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पर आप सभी लोग मुझे बता दीजिएगा। थ्रोट थिकनेस मैंने बताया के इंटू एस हमारे पास फॉर्मूला होता है, के की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास पॉइंट सेवन, एस की वैल्यू हमारे पास गिवन है सिक्स। एल डब्ल्यू यहाँ पर सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हमारे पास लेंथ ऑफ द वेल्ड की वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी।
लेंथ ऑफ द वेल्ड की वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी, सभी लोग यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताएंगे। सभी लोग यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताएंगे लेंथ ऑफ द वेल्ड की वैल्यू यहाँ पर कितनी देखने को मिलेगी। लेंथ ऑफ द वेल्ड यहाँ पर कितना आ रहा है, एल डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ पर कितनी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, सभी लोग यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताएंगे। वेरी गुड विजया, बहुत बढ़िया, है ना। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमारे पास ये कितना है 200, ये आ रहा है हमारे पास 200, ये भी आ रहा है हमारे पास दैट इज़ 200, और ये आ रहा है हमारे पास दैट इज़ 120। तो आप यहाँ पर पूरा आप यहाँ पर लेंथ को क्या कर लीजिएगा, आप यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। तो 200 प्लस 200 400, 400 प्लस 120 करूँगा तो कितना हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास दैट इज़ 520। किस में आ रहा है हमारे पास, न्यूटन में आ रहा है, ठीक है। तो एक बार मैं यहाँ पर फिर से लिख रहा हूँ, एक बार मैं यहाँ पर फिर से लिख रहा हूँ कि हमारे पास जो हमारे पास शेयर कैपेसिटी जो होगी, हमारे पास शेयर कैपेसिटी जो होगी इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, 410 divided by root three into one point two five into point seven times of six into कितना आ रहा है हमारे पास 520, ठीक है। किलो न्यूटन में अगर मैं निकालूंगा तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा ten to the power minus three से, या फिर आप इसको डिवाइड बाय थाउजेंड कर लीजिएगा, तो मेरे को बताइएगा हमारे पास कितना किलो न्यूटन आ रहा है इसका आंसर। इसका आंसर यहाँ पर कितना आ रहा है, डिवाइड बाय थाउजेंड कर लेंगे आप यहाँ पर, है ना। डिवाइड बाय थाउजेंड कर लेंगे तो मैं यहाँ पर किलो न्यूटन में आंसर लिख लूँगा, ठीक है। सभी लोग यहाँ पर मुझे बताएंगे, सभी लोग यहाँ पर सेशन को एक बार लाइक कर देंगे यार, है ना। सेशन को यहाँ पर सभी लोग लाइक कर देंगे और सेशन को यहाँ पर शेयर करना मत भूलिएगा। सारे ग्रुप्स में एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से जो भी चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूँ, ये आप लोग गेट में बहुत ही अच्छे लेवल पे आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो। गेट पॉइंट ऑफ व्यू हमारे पास फिलेट वेल्ड से क्वेश्चन मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि हमारे पास अगर गेट में नहीं आया इंजीनियरिंग सर्विसेज में डेफिनेटली 2023 में देखने को मिलेगा, ठीक है। दोनों में से किसी एक एग्जाम में हमारे पास 100% यहाँ से क्वेश्चन आने वाला रहेगा, ठीक है। तो सभी लोग को मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि आप सभी लोग यहाँ पर ये जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ इसको आप बहुत अच्छे से यहाँ पर देखेगा। यूट्यूब में आई डोंट थिंक कि यहाँ पर स्टील स्ट्रक्चर्स किसी ने भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेल पढ़ाया हुआ है, सभी लोग को बहुत हेल्प मिलेगी यहाँ पर। कितना आ रहा है, very good Ashwin, very good Vijaya. Answer आ रहा है हमारे पास दैट इज 403.58, 413.58 किलो न्यूटन आपको यहाँ पर देखने को मिला, ठीक है। This was the first question जिसके बारे में हमने यहाँ पर बात की है। <coughs> फिलेट वेल्ड के ही क्वेश्चन करेंगे हम यहाँ पर, है ना। पूरे तरीके से हम क्या करेंगे यहाँ पर, पूरा तरीके से हम इसको एकदम निचोड़ के याद कर लेंगे, ठीक है।
चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू के बारे में बात करेंगे हम यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर टू के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है हमारे पास? क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है हमारे पास दो प्लेट है हमारे पास, आठ एम एम की थिकनेस हमारे पास दोनों प्लेट की, ठीक है। ये प्लेट को अगर मैं थ्री डी में अगर मैं बनाऊंगा तो हमारे पास ये जो प्लेट की जो थिकनेस जो होगी हमारे पास, वो थिकनेस कितनी हमारे पास एट एम एम। प्लेट की जो थिकनेस है वो कितनी हमारे पास एट एम एम है, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास दो प्लेट है, कितने की हमारे पास आठ एम एम की हमारे पास थिकनेस है। Each are connected by fillet weld of हमारे पास सिक्स एम एम साइज, ठीक है। अब यहाँ पर बोला गया हमारे पास the permissible stresses in the plate and the weld, ठीक है। यहाँ पर दो परमिसिबल स्ट्रेसेस हमारे पास गिवन है, एक हमारे पास प्लेट का गिवन है कितना 150, एक हमारे पास वेल्ड का गिवन है कितना 110। बोला assuming the length of the weld shown in the figure to be the effective length, the permissible load P की वैल्यू यहाँ पर पूछा गया। यहाँ पर आपसे पूछा गया है परमिसिबल लोड पी की वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी, आपको यहाँ पर फाइंड आउट करके बताना है। परमिसिबल लोड पी की वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी आपको यहाँ पर फाइंड आउट करके आपको बताना रहेगा, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पर <coughs> सॉल्व करके बताएंगे हमारे पास, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे परमिसिबल लोड यहाँ पर पी की वैल्यू हम यहाँ पर कितना फाइंड आउट कर सकते हैं, ये जो पी जो है इसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे। देखो यहाँ पर दोनों चीज़ गिवन है, है ना, यहाँ पर प्लेट का भी स्ट्रेस गिवन है, है ना, परमिसिबल स्ट्रेस, और यहाँ पर वेल्ड का भी गिवन है। आपको बोला यहाँ पर हम ये जो लोड जो है <coughs> ये मैक्सिमम यहाँ पर हम लोड कितना हम यहाँ पर रख सकते हैं। विनीत राज बोल रहे हैं सर एफ यू की वैल्यू बता दीजिए। करो करो सॉल्व करो फिर मैं समझाऊंगा, सभी लोग सॉल्व करिए फिर मैं समझाऊंगा। प्लीज़ डोंट माइंड, मेरी तबीयत आज बहुत ज़्यादा ख़राब है, ठीक है, तो थोड़ी सी एनर्जी आप लोग देख रहे होगे थोड़ी सी कम है, बट आज अच्छी बात यह है कि आज यहाँ पर एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट नहीं है, एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट ऑलरेडी हो चुका है। आज यहाँ पर हमारा क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन है, तो यहाँ पर सारा हमने कंसेप्ट हमने यहाँ पर पहले पढ़ लिया है, तो यहाँ पर हमें सिर्फ क्या करना है, हमें यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। सभी लोग यहाँ पर बताएंगे हमारे पास इसका आंसर आपको कितना देखने को मिल रहा है, कितना आ रहा है आंसर, सभी लोग यहाँ पर सॉल्व करके बताइएगा।
परमिसिबल लोड के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला है हमारे पास, परमिसिबल लोड के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। परमिसिबल लोड मतलब मीनिंग यहाँ पर समझिएगा कि मैंने यहाँ पर ये दो प्लेट मैंने रखा एक के ऊपर एक, ठीक है। यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि हमारे पास ये ऊपर वाली प्लेट है और ये क्या है हमारे पास, जैसे ये हमारे पास नीचे वाली प्लेट है, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास नीचे वाली प्लेट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने वेल्डिंग कर दिया है। यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने वेल्डिंग यहाँ पर मैंने कर दिया। और यहाँ पर क्या लग रहा है हमारे पास, लोड लग रहा है पी का। यहाँ पर हमारे पास लोड लग रहा है कितने का, पी का। ये ये क्या हमारे पास, this is the plan view, ये हमारे पास है। ये हम टॉप से अगर देखेंगे तो ऐसा दिखेगा, अगर मैं फ्रंट से देखूंगा तो हमारे पास ये इसमें से हमें देखने को मिलेगी दोनों प्लेट्स, ठीक है। ये हमारे पास है फ्रंट व्यू, ठीक। अब यहाँ पर आप लोग समझिएगा, अब यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि हमारे पास ये प्लान व्यू है और ये क्या हमारे पास, this is the front view. बोला है क्वेश्चन में क्या, चलो यहाँ पे देखो क्वेश्चन में क्या बोला है हमारे पास। क्वेश्चन में बोला है हमारे पास कि यहाँ पर मैं जो लोड जो लगा रहा हूँ यहाँ पर पी का, ठीक है, यहाँ पर मैं जो पी का जो लोड जो लगा रहा हूँ ये परमिसिबल लोड मतलब मैं मैक्सिमम लोड यहाँ पर मैं कितना यहाँ पर मैं रख सकता हूँ, ठीक है, मैक्सिमम लोड मैं यहाँ पर कितना रख सकता हूँ। तो हमें मतलब मैक्सिमम लोड हम तब की बात करें कि ये मैक्सिमम लोड परमिसिबल लोड मतलब ये वो वाली वैल्यू है जहाँ पर हमारे पास दोनों प्लेट क्या रहेंगे, आपस में इंटैक्ट रहेंगे, दोनों प्लेट के बीच में सेपरेशन नहीं आएगा, <coughs> ठीक है, दोनों प्लेट के बीच में सेपरेशन नहीं आएगा, मतलब हमारा वेल्ड कितने लोड तक क्या कर सकता है हमारे पास, ये हमारे पास कितने लोड को ये कैरी कर सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वेल्ड और प्लेट दोनों का हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्ट्रेंथ हम यहाँ पर चेक करेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर वेल्ड के बारे में बात करूँ अगर, ठीक है, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर वेल्ड के बारे में बात करूँ, वेल्ड के बारे में बात करूंगा अगर मैं, तो यहाँ पर हमारे पास जो अगर मैं स्ट्रेंथ के बारे में बात करूंगा, अगर मैं यहाँ पर स्ट्रेंथ के बारे में बात किया तो स्ट्रेंथ की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, स्ट्रेंथ की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास that is permissible stress into, ये हो जाएगा हमारे पास that is permissible stress into कितना हो जाएगा हमारे पास, that is effective area, permissible stress into कितना हो जाएगा हमारे पास, that is effective area. Permissible stress की वैल्यू के बारे में बात करूँ अगर मैं, तो यहाँ पर वेल्ड की यहाँ पर परमिसिबल स्ट्रेस डायरेक्ट दे के रखा है, permissible stress in the weld अगर मैं यहाँ पर बात करूंगा तो डायरेक्ट हमें यहाँ पर दे के रखा है कितना हमारे पास 110, ठीक है। मतलब यहाँ पर डायरेक्ट परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू हमारे पास दे के रखा है कितना 110। यहाँ पर आपके पास F U divided by root three into gamma M W अगर आप करोगे तो हमारे पास ये किसके बराबर होता है हमारे पास, ये होता है हमारे पास दैट इज परमिसिबल स्ट्रेस के बराबर। यहाँ पर डायरेक्ट हमारे पास permissible stress of the weld हमारे पास गिवन है, permissible stress of the weld हमारे पास यहाँ पर गिवन है। तो यहाँ पर आप F U, root three, gamma M W ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर आप यहाँ पर प्रोवाइड <coughs> नहीं करेंगे। लास्ट क्लास अगर मेरे को याद है तो कल रात को मैं जब मैं पेड बैच में जब मैं स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा था तो मैं यहाँ पर सेम चीज़, अगर आप में से कोई भी ऐसा स्टूडेंट होगा पेड बैच का जो यहाँ पर यूट्यूब में ऐसी टाइम पास करने के लिए देख रहा होगा तो वो ये चीज़ रिलेट कर पाएगा कि मैं कल रात को ये वाली चीज़ बता रहा था कि परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू हमारे पास वेल्ड में कितनी थी, 110 मेगापास्कल थी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर डायरेक्ट परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू मैंने यहाँ पर पुट कर दिया। इफेक्टिव एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास that is throat thickness into into कितना हो जाएगा हमारे पास that is length of the weld. तो यहाँ से हमारे पास जो स्ट्रेंथ जो होगा हमारे पास किसका, हमारे पास जो स्ट्रेंथ जो होगा दैट इज हमारे पास वेल्ड का, वो हम यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास that is 110 into throat thickness की वैल्यू कितनी, ये हो जाएगा हमारे पास that is 110 into 110 into throat thickness की वैल्यू कितनी, 0.7 into size of the weld कितना हमारे पास 6, और हमारे पास लेंथ ऑफ द वेल्ड कितना 100 प्लस 50 प्लस 100 कितना हो गया हमारे पास, ये हो गया दैट इज 250, ठीक है। तो यहाँ से स्ट्रेंथ ऑफ द वेल्ड यहाँ पर बताइएगा कितना आ रहा है, सभी लोग यहाँ पर बताएंगे स्ट्रेंथ ऑफ द वेल्ड की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ रही है, स्ट्रेंथ ऑफ द वेल्ड की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ रही है, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे कितना आ रहा है। विनीत 115, ठीक है। हमारे पास इसकी वैल्यू आ रही है हमारे पास दैट इज 115.5 किलो न्यूटन, ठीक है। मतलब यहाँ पर ये बताना चाह रहा है कि जो वेल्ड जो है हमारे पास, जो वेल्ड जो है, वेल्ड यहाँ पर कितने लोड को कैरी कर सकता है, रेजिस्ट कर सकता है हमारे पास 115.5 किलो न्यूटन के लोड को क्या कर सकता है, वो रेजिस्ट कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि हमारे पास जो वेल्ड जो है, वेल्ड हमारे पास, वेल्ड यहाँ पर मैक्सिमम कितने लोड को यहाँ पर रेजिस्ट कर सकता है, 115.5 किलो न्यूटन तक के लोड को क्या कर सकता है हमारे पास, ये हमारे पास रेजिस्ट कर सकता है। सिमिलरली अपन यहाँ पर प्लेट का भी देख लेते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट को भी हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट को भी हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट कितना हो जाएगा हमारे पास, permissible stress of plate into कितना हो जाएगा हमारे पास, area, effective area of the plate. तो permissible stress of the plate कितना गिवन है हमारे पास, 150, इसकी वैल्यू गिवन है हमारे पास कितनी, 150। एरिया, एरिया देखो ये जो लोड जो लग रहा है हमारे पास, ये लोड कहाँ पे लग रहा है हमारे पास?
ये जो लोड जो लग रहा है आप यहाँ पर समझिएगा, ये हमारे पास ये प्लेट है और इसके नीचे हमारे पास एक और प्लेट है। तो जो लोड जो लग रहा है वो कहाँ पे लग रहा है हमारे पास, लोड लग रहा है इसके क्रॉस सेक्शन पे, लोड लग रहा है हमारे पास इसके क्रॉस सेक्शन पे, लोड लग रहा है हमारे पास इसके क्रॉस सेक्शन पे। इसका क्रॉस सेक्शन के बारे में बात करो तो क्रॉस सेक्शन के बारे में बात करो यहाँ पर, तो क्रॉस सेक्शन आपको यहाँ पर निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास गिवन है कि हमारे पास ये जो है हमारे पास ये कितना है, दिस इज फिफ्टी। ये जो हमारे पास लेंथ है कितनी हमारे पास, दिस इज फिफ्टी। और अगर मैं थिकनेस के बारे में बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर हमारे पास थिकनेस की जो वैल्यू है वो कितनी गिवन है हमारे पास, थिकनेस हमारे पास गिवन है दैट इज एट एम एम। तो एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास, एट इंटू फिफ्टी के बराबर है ना। प्लेट का जो एरिया हो जाएगा वो कितना हो जाएगा हमारे पास, एट इंटू फिफ्टी। तो स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेट भी आप यहाँ पर निकाल लीजिएगा, स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेट भी आप यहाँ पर फाइंड आउट कर लीजिएगा कितनी आ रही है। स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेट भी आप यहाँ पर फाइंड आउट कर लीजिएगा कितनी आ रही है किलो न्यूटन में, किलो न्यूटन में। स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट आप यहाँ पर किलो न्यूटन में फाइंड आउट कर लीजिए कितनी आ रही है। अरे बाप रे, कितना आ रहा है यहाँ पर, सिक्सटी किलो न्यूटन। आंसर आ रहा है यहाँ पर कितना, दैट इज सिक्सटी किलो न्यूटन. ठीक है, तो अब मेरे को यहाँ पर बात बताइएगा कि हमारे पास वेल्ड के बारे में बात किया था जब मैं, ठीक है एक बार सब चीज़ मिटा रहा हूँ मैं मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ जब मैं वेल्ड के बारे में बात किया था तो मैंने बोला था वेल्ड यहाँ पर मैक्सिमम कितना लोड यहाँ पर कैरी कर सकता है, एक सौ पंद्रह का। और मैं बोल रहा हूँ हमारे पास लेकिन प्लेट के बारे में बात करूँगा तो प्लेट यहाँ पर सिर्फ सिक्सटी साठ किलो न्यूटन ही क्या कर सकता है हमारे पास, ये कैरी कर सकता है। ठीक है, साठ किलो न्यूटन ही हमारे पास क्या कर सकता है, कैरी कर सकता है। जैसे ही हमारे पास साठ से ज़्यादा होगा तो प्लेट क्या हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे। अगर हमारे पास एक सौ पंद्रह ज़्यादा होगा तो वेल्ड क्या हो जाएगा हमारे पास, वेल्ड वहाँ पर उससे ज़्यादा वहाँ पर रेजिस्टेंस कैरी नहीं कर पाएगा। तो मेरे को एक बात बताइए, परमिसिबल लोड मैं यहाँ पर कौन सा रखूँगा, मैं यहाँ पर वन हंड्रेड फिफ्टीन का रखूँगा कि मैं यहाँ पर सिक्सटी का रखूँगा? आंसर जो है हमारे पास कि जो पी की जो वैल्यू है, ये पी की वैल्यू जो है मैं यहाँ पर कितनी रखूँगा, सिक्सटी रखूँगा कि मैं यहाँ पर वन हंड्रेड फिफ्टीन मैं यहाँ पर रखूँगा। सभी लोग सॉल्व करके बताइएगा। यहाँ पर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास परमिसिबल लोड की जो वैल्यू है वो मैं यहाँ पर वन हंड्रेड फिफ्टीन रखूँगा कि मैं यहाँ पर सिक्सटी रखूँगा। नहीं, नहीं।
हाँ हाँ कितना आ रहा है यहाँ पर वैल्यू? मिनिमम लेंगे, है ना, बहुत बढ़िया। यहाँ पर हम कौन सी वैल्यू लेंगे, हम यहाँ पर लेंगे दैट इज मिनिमम वैल्यू। तो आंसर कितना आएगा हमारे पास, आंसर आएगा हमारे पास दैट इज 60 किलो न्यूटन, ठीक है। आंसर आएगा हमारे पास कितना, दैट इज 60 किलो न्यूटन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास जो वैल्यू जो आएगी हमारे पास कौन सी आ रही है, दैट इज 60 किलो न्यूटन आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है हमारे पास इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में आते हैं। क्वेश्चन नंबर हम यहाँ पर आएंगे किसमें, दैट इज थ्री में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब आप लोग यहाँ पर समझिएगा, अब आप लोग यहाँ पर समझिएगा कि हमारे पास दो प्लेट है हमारे पास, ठीक है। ये हमारे पास है this is the first plate और यार हमारे पास this is the second plate आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। हमारे पास क्या है यहाँ पर दो प्लेट्स है, this is the first plate and this is the second plate. अब यहाँ पर इसका प्लान व्यू अगर मैं यहाँ पर देखो, ये क्या है हमारे पास, this is the plan view आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। प्लान व्यू है हमारे पास, मतलब यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि हमारे पास ये वाली प्लेट हमारे पास ऊपर है और ये वाली जो डायग्राम जो बनाया हुआ हमारे पास, ये प्लेट क्या है हमारे पास नीचे है, ठीक है। मतलब हमारे पास अगर फ्रंट व्यू अगर मैं बनाऊंगा इसका, तो फ्रंट व्यू आप यहाँ पर समझिए, फ्रंट व्यू हमारे पास इस वे से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। फ्रंट व्यू हमें यहाँ पर इस वे से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास ये जो वेल्ड जो है, वेल्ड हमें यहाँ पर इस वे से क्या है हमारे पास वेल्डिंग यहाँ पर की गई है, इस वे से यहाँ पर वेल्डिंग हमारे पास की गई है, ठीक है। अब यहाँ पर समझो, यहाँ पर आप लोग समझो कि हमारे पास ये जो वेल्डिंग हमारे पास की गई है, अब यहाँ पर लोड लग रहा है और यहाँ पर लोड लग रहा है, ठीक है। थ्री डी में बना रहा हूँ मैं, मैं यहाँ पर थ्री डी में बना रहा हूँ। हमारे पास जो लोड जो लग रहा है वो हमें यहाँ पर इस वे से देखने को मिल रहा है। क्वेश्चन यहाँ पर देखेगा, क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर बोला गया है, क्वेश्चन यहाँ पर हमारे पास बोला गया है कि हमारे पास मिनिमम लेंथ यहाँ पर पूछा गया है, है ना, minimum length of each weld यहाँ पर हमारे पास पूछा गया है to transmit a force P equal to कितना हमारे पास, that is 270 kilo newton. To transmit a force P equals to कितना हमारे पास, दैट इज 270 किलो न्यूटन, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझिए, यहाँ पर आप लोग समझिए लेंथ ऑफ द वेल्ड हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। हमें यहाँ पर क्या फाइंड आउट करना है, हमें यहाँ पर लेंथ ऑफ द वेल्ड हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना रहेगा। ये जो है हमारे पास, अगर आप यहाँ पर देखोगे, ये जो हमारे पास वेल्डिंग जो की गई है, ये जो हमारे पास वेल्डिंग जो यहाँ पर की गई है, इसका हमें यहाँ पर लेंथ क्या करना रहेगा, हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। ये जो लेंथ जो है इसको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। एल डब्ल्यू की वैल्यू हमें यहाँ पर निकालनी पड़ेगी, ठीक है। एल डब्ल्यू की वैल्यू हमें यहाँ पर फाइंड आउट करनी पड़ेगी। कैसे करेंगे यहाँ पर, सेम जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया था, क्या मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि हमें यहाँ पर क्या निकालना है, मैंने बोला था प्लेट का क्या करना पड़ेगा, स्ट्रेंथ निकालना पड़ेगा और वेल्ड का स्ट्रेंथ हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लेकिन अगर आप लोग देखोगे, यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे हमारे पास प्लेट के बारे में बात करूंगा तो प्लेट का हमारे पास यहाँ पर डायरेक्ट स्ट्रेंथ यहाँ पर गिवन नहीं है, ठीक है। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। सबसे पहले हमें यहाँ पर स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट क्या करना पड़ेगा, फाइंड आउट करना पड़ेगा। एक बार चेक करिएगा यहाँ पर एल डब्ल्यू की वैल्यू आप लोग निकाल पाते हैं कि नहीं निकाल पाते। सभी लोग यहाँ पर चेक करिएगा एल डब्ल्यू की वैल्यू आप लोग यहाँ पर निकाल पाते हैं कि नहीं निकाल पाते। क्या बोल रहा हूँ मैं, सबसे पहले आप यहाँ पर प्लेट्स की आप यहाँ पर फोर्स निकालेंगे, ठीक है। आप यहाँ पर स्ट्रेंथ ऑफ स्ट्रेंथ आप यहाँ पर निकालेंगे किसका, आप यहाँ पर प्लेट्स का निकालेंगे और उसी को आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे किसकी, स्ट्रेंथ ऑफ आप यहाँ पर वेल्ड से, उसी को आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे किसका, that is strength of weld से, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड से क्या करेंगे आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे। अब प्लेट की स्ट्रेंथ कैसे निकालना है वो यहाँ पर मेन यहाँ पर क्या है हमारे पास टास्क है। प्लेट की स्ट्रेंथ हम यहाँ पर कैसे निकालेंगे वो यहाँ पर हमारे पास क्या है, दैट इज टास्क आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। सभी लोग यहाँ पर चेक करिएगा और यहाँ पर मुझे बताएंगे हमारे पास कि क्या अप्रोच यहाँ पर लगा सकते हैं और किस वे से हम यहाँ पर आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। स्टील स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करूँ तो आप यहाँ पर मेन चीज़ आप यहाँ पर समझेंगे कि हमारे पास डायरेक्ट एक फॉर्मूले से सारे क्वेश्चन नहीं बनेंगे, हमें वहाँ पर उसका कंसेप्ट को क्या करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, डिजाइनिंग के पीछे की फिलोसफी हमें यहाँ पर समझनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को, बताइए यहाँ पर बन पा रहे हैं कि नहीं बन पा रहे।
चलिए, तो यहाँ पर अगर मैं स्ट्रेंथ की प्लेट, मतलब सबसे पहले मैं यहाँ पर प्लेट की अगर मैं यहाँ पर स्ट्रेंथ के बारे में बात करूँगा, स्ट्रेंथ मतलब मैं यहाँ पर बात करूँ किस बारे में, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ that is force carried by हमारे पास प्लेट्स, ठीक है। मैं यहाँ पर स्ट्रेंथ के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूँ, मतलब यहाँ पर सिंपल है, मैं यहाँ पर किस बारे में बात कर रहा हूँ, that is force, force carried by plates के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास that is, ये हो जाएगा हमारे पास that is stress into कितना हो जाएगा हमारे पास दैट इज एरिया, ये हो जाएगा हमारे पास that is stress into area. Stress कितना हो जाएगा हमारे पास, स्ट्रेस हमारे पास गिवन है, स्ट्रेस हमारे पास गिवन है, क्या क्या गिवन है हमारे पास, यील्ड स्ट्रेस गिवन है और हमारे पास अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस गिवन है हमारे पास कितना, दैट इज 250 एंड 410 यहाँ पर हमारे पास गिवन है, ठीक है। तो प्लेट के लिए हम यहाँ पर कौन सी वैल्यू ले लेंगे, यहाँ पर प्लेट के लिए आप हमेशा यहाँ पर याद रखिएगा कि जब भी हम यहाँ पर स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट हम यहाँ पर फाइंड आउट करना चाहते हैं, ठीक है, हम यहाँ पर जब भी स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट हम यहाँ पर फाइंड आउट करना चाहते हैं तो स्ट्रेस की वैल्यू कितनी लेते हैं हम यहाँ पर, स्ट्रेस की वैल्यू हम यहाँ पर कंसिडर करते हैं दैट इज यील्ड स्ट्रेस, ठीक है। एरिया हम यहाँ पर लेते हैं कौन सा, दैट इज ग्रॉस एरिया, और यहाँ पर हम पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी ले लेते हैं यील्डिंग के लिए कितना, दैट इज 1.1 का। तो यहाँ पर एफ वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, एफ वाई की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास दैट इज 250। एफ वाई की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, ये आ रही है हमारे पास दैट इज 250। ग्रॉस एरिया के बारे में बात करो, मतलब ये जो प्लेट है, है ना, ये जो प्लेट है हमारे पास, इसका हमारे पास जो विड्थ है वो कितना है 100, और जो थिकनेस है वो कितनी है हमारे पास, थिकनेस है हमारे पास दैट इज कितना आ रहा है हमारे पास, the thickness of each plate हमारे पास गिवन है कितना, 12 mm हमारे पास गिवन है। थिकनेस ऑफ ईच प्लेट हमारे पास गिवन है कितना, 12 mm। तो इसको डिवाइड कर लेना आप यहाँ पर 1.1 से, आप यहाँ पर इसको डिवाइड कर लीजिएगा आप यहाँ पर 1.1 से। ये वाला कंसेप्ट आप लोग के लिए थोड़ा सा न्यू होगा, ठीक है, ये वाला कंसेप्ट आप लोग के लिए थोड़ा सा न्यू होगा कि सर ये फॉर्मूला कहाँ से आया। ये फॉर्मूला जो है ना, जब मैं आप लोग को टेंशन मेंबर जब मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा, ठीक है, जब मैं आप लोग को टेंशन मेंबर्स मतलब आगे के चैप्टर्स जब मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा तब आप लोग को ये वाली चीज़ ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। वहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर हम ग्रॉस सेक्शन का यील्डिंग है ना, नेट सेक्शन का रप्चर, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है, हम वहाँ पर ये सारी चीज़ें हम वहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मुझे बताइएगा हमारे पास स्ट्रेंथ की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ रही है, यहाँ पर हमारे पास स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ रही है, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे।
कितना आ रहा है यहाँ पर, कितनी आ रही है हमारे पास वैल्यू, हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, that is two seventy two point two seventy two point seven two seven seven two seven kilo newton, ठीक है, सेवन टू सेवन किलो न्यूटन। अब आप यहाँ पर देखिएगा, अब आप यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, मैंने क्या बोला है, हमारे पास प्लेट की जो स्ट्रेंथ है, सब चीज़ें मिटा रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, सारी चीज़ें मिटा रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास प्लेट की जो स्ट्रेंथ है, हमारे पास प्लेट की जो स्ट्रेंथ है वो कितनी आ रही है हमारे पास, that is two seventy two point seven kilo newton आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, two seventy two point seven kilo newton आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देखो यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ स्ट्रेंथ मतलब ये फोर्स के बारे में बात कर रहा हूँ, पी के बारे में बात कर रहा हूँ। ये जो हमारे पास फोर्स लग रहा है इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, टू सेवेंटी टू आ रही है। अब आप यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारे पास दो प्लेट्स हैं, ये नीचे है और ये क्या आ रहा है हमारे पास, ये हमारे पास ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर क्या आ रहा है हमारे पास, ये हमारे पास वेल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, फिलेट वेल्ड आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है, फिलेट वेल्ड आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं बोल रहा हूँ जो भी हमारे पास फोर्स लग रहा है, ये दोनों हमारे पास जो वेल्ड जो है ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास आधे आधा फोर्स क्या कर लेंगे यहाँ पर, ये रेजिस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास स्ट्रेंथ जो आ रहा है हमारे पास हर एक वेल्ड का, वो कितना आ रहा है हमारे पास, पी बाई टू आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वो कितना आ रहा है हमारे पास, वो आ रहा है हमारे पास that is P by two. मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास ईच वेल्ड जो होगा, ईच वेल्ड यहाँ पर कितना स्ट्रेंथ हमारे पास कैरी कर रहा है, two seventy two point seven divided by two, ये आ रहा है हमारे पास that is two seventy two point seven divided by two kilo newton. तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी सॉल्व करके बताइएगा, इसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी सॉल्व करके बताइएगा, कितना आ रहा है हमारे पास, one thirty six point three five, one thirty six point three five kilo newton, ठीक है, ये आ गया। अब मैं क्या बोल रहा हूँ हमारे पास कि हर एक वेल्ड यहाँ पर कितना स्ट्रेंथ उठा पा रहा है हमारे पास, one thirty six point three five का, ठीक है। तो यहाँ पर स्ट्रेंथ ऑफ द वेल्ड का हमारे पास strength of the strength of the weld के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी हमारे पास that is permissible stress.
into कितना हो जाएगा हमारे पास effective area. Strength of the weld कितना आ रहा था हमारे पास 136.35। परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास that is F U upon root three into gamma M W into throat thickness into L W. यहाँ से मुझे एल डब्ल्यू निकाल के बताइएगा, यहाँ से मुझे एल डब्ल्यू की वैल्यू निकाल के बताइएगा कितनी आ रही है। यहाँ से आप सभी लोग मुझे एल डब्ल्यू की वैल्यू निकाल के बताएंगे कितना आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। What is the value of L W, L W की वैल्यू यहाँ से कितनी आ रही है, सभी लोग यहाँ पर सभी लोग यहाँ से मुझे एल डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट करके बताएंगे कितनी आ रही है। What is the value of L W आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, एल डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ से कितनी आ रही है। अच्छा हाँ, 270 किलोमीटर हमारे पास गिवन था, डायरेक्ट भी हम यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। मैंने एडिशनल करवा दिया यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। पी की वैल्यू हम वहीं से ले लेते तो कोई दिक्कत नहीं थी, 135 के आसपास यहाँ पर देखने को मिलती। तो आप ऐसे भी कर सकते हो यहाँ पर डायरेक्ट प्रिसाइज आंसर के लिए हमारे पास 270 हमारे पास गिवन है, 270 हमारे पास गिवन है, यहाँ पर दो हमारे पास वेल्ड है तो ये कितना ले लेगा, 270 का आधा हमारे पास कितना हो गया 135, ये भी आ गया हमारे पास कितना 135 आपको यहाँ पर देखने को मिला। तो यहाँ पर 135 की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास 410 divided by root three into one point two five into throat thickness कितना हमारे पास point seven into size of the weld कितना हमारे पास 10 mm, और हमारे पास एल डब्ल्यू की वैल्यू आप यहाँ से फाइंड आउट कर लीजिएगा, एल डब्ल्यू की वैल्यू आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, एल डब्ल्यू की वैल्यू आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं।
कितना आ रहा है आंसर? यार यहाँ पे ध्यान रखना ना, अल्टीमेट स्ट्रेस लेते हैं हम यहाँ पर, एफ यू लेते हैं हम यहाँ पर, एफ वाई नहीं लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट मेरे को लग रहा है यहाँ पर एफ वाई की वैल्यू ले ली है। मैंने आप लोग को बताया था जब भी मैं यहाँ पर कैपेसिटी निकालते हैं हम यहाँ पर अल्टीमेट स्ट्रेस हम वहाँ पर अल्टीमेट हम वहाँ पर स्ट्रेस हम वहाँ पर कंसिडर करके चलते हैं, हम वहाँ पर एफ वाई की वैल्यू हम वहाँ पर नहीं लेके चलते हैं, ठीक है। बट वेल्ड का आप सॉरी Fillet वेल्ड का लास्ट वाली क्लास आप लोग यहाँ पर देखेंगे, इससे पहले भी आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो हमारे पास इसकी वैल्यू हम यहाँ पर एफ यू लेके चलते हैं, एफ वाई नहीं लेके चलते। कितना आ रहा है अश्विन? 103। तो नियरेस्ट आंसर कौन सा होगा हमारे पास? नियरेस्ट आंसर होगा हमारे पास दैट इज 105 mm आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। 105 mm आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्लियर है? जितने लोग भी यहाँ पर 250 लेके चले थे वो गलत है, यहाँ पर 410 आएगा आंसर आएगा हमारे पास दैट इज 410, ठीक है। चलो तो सेम इसी पैटर्न में आप लोग यहाँ पर Fillet वेल्ड के क्वेश्चंस आप यहाँ पर सॉल्व करोगे। आप लोग यहाँ पर देखे थे दो पैरामीटर्स मैंने आप लोगों को बताया था बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा मैंने आप लोगों को बताया था? हमारे पास दो पैरामीटर्स हमारे पास इंपॉर्टेंट है। पहला हमारे पास दैट इज थ्रोट थिकनेस, दूसरा हमारे पास that is length of the weld, दूसरा हमारे पास that is length of the weld. तो ये दो पैरामीटर्स यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हमारे पास इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसको आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या है हमारे पास, दूसरी चीज़ ये है कि आप यहाँ पर जो कैपेसिटी है हमारे पास Fillet वेल्ड की, उसको आप हमेशा यहाँ पर ध्यान रखेंगे। कभी कभी हमारे पास डायरेक्ट यहाँ पर परमिसिबल स्ट्रेस भी हमारे पास गिवन होता है, तो आप वहाँ पर उस वैल्यू को भी यहाँ पर ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर आप लोग के लिए, सभी लोग के लिए अपडेट। जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा, अगर आप लोग यहाँ पर पेड बैच में यहाँ पर एनरोल करना चाहते हैं तो यहाँ पर अभी करेंटली यहाँ पर स्टील स्ट्रक्चर्स चल रहा है हमारे पास, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आने वाले एक या दो हफ्ते के बाद यहाँ पर जियोटेक स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर एनरोल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सभी लोग देख सकते हैं कि हमारे पास 2024 की भी यहाँ पर क्लासेस स्टार्ट है, ठीक है। आप यहाँ पर चाहो तो कॉन्केस्ट बैच में भी आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। कॉन्केस्ट बैच किसके लिए हमारे पास? कॉन्केस्ट बैच यहाँ पर gate 2023 के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए। 2024 के लिए प्रॉपर यहाँ पर फाउंडेशन बैच है। फाउंडेशन बैच में यहाँ पर आपको रिकॉर्डेड क्लासेस की जगह यहाँ पर आपके बारे में बात करूँगा तो यहाँ पर आप सारी क्लासेस आप यहाँ पर लाइव यहाँ पर आप अटेंड कर पाओगे, ठीक है। काफ़ी अच्छे लेवल यहाँ पर डेढ़ दो साल की आपके पास वैलिडिटी है 2024 के एग्जाम तक, ठीक है। तो आप कोई भी यहाँ पर अगर आप लोग कोर्स परचेस करना रहोगे, जैसे मान लीजिए तो मैंने इलेक्ट्रिकल खोल लिया, अगर मैं यहाँ पर सिविल के बारे में बात करूँगा तो ये हमारे पास सिविल का है, ठीक है, बेस्ट ब्रांच है हमारी सिविल की।
ठीक है, फोर्टीन थाउजेंड का हमारे पास ये कोर्स है। अगर आप यहाँ पर कूपन कोड यूज़ करेंगे कितना, अगर आप यहाँ पर कूपन कोड कोड यूज़ करेंगे that is Y five zero one, जैसे ही आप यहाँ पर अप्लाई करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास फोर्टीन थाउजेंड का कोर्स यहाँ पर क्या हो गया, हमारे पास डिस्काउंट होके ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप सभी लोग यहाँ पर gate 2024 के बैच में यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं। फाउंडेशन बैच में अगर आप लोग यहाँ पर स्टार्ट करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बेसिक से हम क्या करते हैं वहाँ पर पढ़ाते हैं फाउंडेशन बैच में। अगर आप कोई भी छोटे मोटे कम ड्यूरेशन वाला कोर्स अगर आप यहाँ पर परचेस करते हो तो वहाँ पर जैसे कि अगर आप देखोगे तो <clears throat> हम कोई भी अगर क्रैश कोर्स लेके आते हैं तो वो क्रैश कोर्स एक्चुअल में क्रैश कोर्स ही रहता है वो, ठीक है। मतलब आप वहाँ पर ऐसे ये एक्सपेक्टेशन से नहीं आ सकते कि वहाँ पर आपको बेसिक बताया जाएगा कि स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। आपको वहाँ पर ये नहीं बताया जाएगा कि वहाँ पर पॉइजन्स रेशियो का मीनिंग क्या होता है। आपको यहाँ पर ये नहीं बताया जाएगा कि आपके पास बेसिक कोई भी स्ट्रक्चर को देख के हम डिटर्मिनेट और इनडिटर्मिनेट कैसे हम उसमें एनालाइज करते हैं। कोई भी चीज़ का एकदम ज़्यादा बेसिक फाउंडेशन से वहाँ पर वहाँ पर हम नहीं पढ़ा सकते बिकॉज इतना ज़्यादा हमारे पास टाइम नहीं रहता। फाउंडेशन बैच अगर आप यहाँ पर देखोगे एक बार पढ़ना है पूरा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, उसके बाद आपको दोबारा कहीं पर भी कोचिंग लेने की नीड नहीं पड़ेगी। तो always go for this batch that is foundation batch. कभी भी शॉर्टकट के तरीके में मत अपनाओ, ठीक है। एक बार पढ़ लो, तबीयत से पढ़ लो, उसके बाद कोई भी एग्जाम वगैरह देते रहना आराम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है। तो फाउंडेशन बैच को यहाँ पर सभी लोग ज्वाइन करेगा। कोड क्या बताया मैंने, कोड मैंने यहाँ पर बताया that is Y five zero one. सभी लोग याद रखिएगा मेरा कोड वाई फाइव जीरो वन है, इसको आप सभी लोग यहाँ पर यूज़ करिएगा जब भी आप यहाँ पर एनरोल करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास में अपन एसेंट्रिक कनेक्शंस के बारे में बात करेंगे वेल्डेड के, ठीक है। तो see you tomorrow at seven P M and कल कुछ इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए यहाँ पर कुछ बेसिक यहाँ पर जनरल बातें भी करने आऊँगा मैं, ठीक है। आप लोग की प्रिपरेशन से रिगार्डिंग मैं यहाँ पर कल आप लोग से मिलूंगा, तो सब लोग कल वाला सेशन भी वहाँ पर देखेगा, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, bye bye everyone, take care, see ya.